Hello everyone, welcome to Pencil Baker and welcome to course. इस कोर्स में आज हम लेयर्स के बारे में स्टडी करेंगे। वैसे तो मैंने आपको पहले ही थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दिया था लेयर्स के बारे में, लेकिन आज हम थोड़ा इसमें डिटेल में स्टडी करेंगे कि लेयर्स क्या है। जैसे आप हम कोई भी स्टार्टिंग कर लेते हैं, हम जैसे यहाँ पर न्यू फाइल ले लेते हैं। यहाँ पर अगर हम न्यू फाइल लेते हैं, यहाँ पर मैं उसका विड्थ 800 बाई 600 दे देता हूँ, ओके कर देता हूँ। तो जैसे ओपन होता है हमारा ये हमारा वर्किंग एरिया जो कैनवस ओपन होता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक लेयर्स उसने बैकग्राउंड का नाम बाय डिफ़ॉल्ट आपको दिखा दिया हुआ है। तो ये क्या है हमारा, ये भी एक लेयर है हमारा। तो इसके बाय डिफ़ॉल्ट ये बैकग्राउंड यहाँ पर शो कर रहा है और ये अभी लॉक है। अगर मैं इसको यहाँ पर कोई मूव करता हूँ, कोई भी टूल्स लाकर या कोई पिक्चर वगैरह यहाँ पर ले आते हैं, तो वो क्या कहता है, could not use the move tool because the layer is locked. ये बाय डिफ़ॉल्ट अभी लॉक्ड है, तो इसके ऊपर अभी हम कोई मूवमेंट या कुछ करें, इसको मूव करने की कोशिश करें तो ये मूव नहीं होगा क्योंकि ये लॉक है। सपोज मैं यहाँ पर एक इमेज ले आता हूँ और इमेज ले आते हैं, यहाँ पर ओपन कर लेते हैं उसको। अगर कोई आप दूसरी इमेज भी लेंगे तो वो भी ये बाय डिफ़ॉल्ट बैकग्राउंड ही बताएगा। अभी ये देखिए, ये भी बाय डिफ़ॉल्ट उसने बैकग्राउंड ही इसको बताया है, तो आप देख सकते हैं उसने इसको भी बाय बाय डिफ़ॉल्ट बैकग्राउंड ही सेट किया। अगर मैं इसको थोड़ा मूव करने की कोशिश करूं तो ये मूव नहीं करेगा, could not use the move tool because the layer is locked. तो ये अभी इसको लॉक्ड बता रहा है। तो इस मेथड से हम अभी इसको लॉक नहीं कर सकते। अगर हम इसके ऊपर लेयर्स ले आते हैं तो उसके साथ उसके साथ आप उसको मूव कर सकते हैं, या उसके ऊपर जो भी ऑब्जेक्ट आप लाते हैं या कोई पिक्चर लाते हैं या कोई टूल्स यूज़ करते हैं तो आप उसको मूव कर सकते हैं या कोई उसके चेंजेस कर सकते हैं। तो अभी बाय डिफ़ॉल्ट ये बैकग्राउंड ही है हमारा, यहाँ पर इमेज इसके अंदर जो ओपेसिटी है या फिल है अभी ये सब लॉक्ड है। ये अभी आप उसके ऊपर कोई भी ओपेसिटी या फिल को आप यूज़ नहीं कर सकते, ये एज इट इज़ ही यहाँ पर जो है रहेगा। तो अगर हम इसके ऊपर एक लेयर ले आते हैं यहाँ पर, अभी हम क्या करते हैं यहाँ पर लेयर्स के अंदर चले चलते हैं, या फिर यहाँ पर भी लेयर्स का बना हुआ है new layer, shift control N कर देते हैं। <clears throat> शिफ्ट कंट्रोल एन करते हैं तो लेयर वन उसने बता दिया, उसका नेम दे देते हैं हम। तो आप देख सकते हैं लेयर वन अब भी हमारा इसके ऊपर आ चुका हुआ है। अगर इसके ऊपर हम कोई ब्रश जो यूज़ करते हैं, ब्रश टूल, तो ब्रश टूल के साथ अभी हम अभी इसके थोड़ा सा साइज़ बढ़ा देते हैं ब्रश का, थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं। तो अगर मैं इसके ऊपर टूल्स जो है यूज़ कर सकता हूँ, तो जो भी मैं चाहूँ इसके ऊपर जो है अभी इसके ऊपर वर्क कर सकता हूँ। तो अभी मैं चाहूँ इसको मूव करना चाहूँ तो अभी ये मूव भी हो सकता है। तो लेकिन अभी हमारा ये लेयर वन है, लेकिन अगर बैकग्राउंड होता तो अभी हम इसको मूव नहीं कर सकते। ये देखिए उसने सिंपल इसको जो है अब मूव टूल को बता दिया लॉक है। तो अगर हम चाहें इसका ओपेसिटी भी जो है ये वाला लेयर का ओपेसिटी अगर चाहें हम लेयर वन सेलेक्ट कर लें, ये देखिए उसका ओपेसिटी अभी बता रहा है। इसको अगर हम थोड़ा सा ओपेसिटी कम करेंगे, ये देखिए ग्रेजुअली ये थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे ये इसका ट्रांसपेरेंट होता जा रहा है। ये देख सकते हैं जो मैंने ड्रॉ किया है पिक्चर को। अगर मैं इसका फिल देखूं तो वो भी धीरे धीरे ये देख सकते हैं आप, उसने उसको भी थोड़ा कम कर दिया है। तो इस मेथड से हम अपने ये टूल्स भी यूज़ कर सकते हैं, ये अभी ओपन है। तो अगर बैकग्राउंड का हम चाहते हैं कि ये भी उसका जो लेयर है, ये बैकग्राउंड बाय डिफ़ॉल्ट जो है, इसको भी हम बाय डिफ़ॉल्ट जो है इसका रीनेम कर सकते हैं अगर हम चाहें। तो रीनेम करने के लिए हम इसको डबल क्लिक कर लेते हैं और लेयर ज़ीरो नेम दे देते हैं इसको। तो आप देख सकते हैं अभी वो भी हमारा जो लेयर ज़ीरो है, ये भी हमारा जो है अभी अनलॉक हो चुका हुआ है। तो अभी हम इसको चाहें तो देख सकते हैं आपने इसको अभी हम ऊपर ला सकते हैं। ऊपर लाने से क्या होगा, हमारा जो है ओपेसिटी अभी वो भी वर्क करना स्टार्ट कर देगा। ये देखिए हमारा जो बैकग्राउंड में लेयर वन जो नीचे है उसका आप देख सकते हैं उसने उसको दिखाना शुरू कर दिया। अगर अभी हमारा फिल भी यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा तो ये ग्रेजुअली इसको ट्रांसपेरेंट करना स्टार्ट कर देगा। तो इस मेथड से अभी हमारा जो है लेयर वन और लेयर ज़ीरो जो है हमारा रीनेम हो चुका और इसको अभी हम वर्क इसका यूज़ कर सकते हैं। तो अभी हम इसको भी थोड़ा मूव अभी कर सकते हैं। तो ये लेयर वन से हम अपना जो वर्क है वो काफ़ी हमारा इजीली हो जाता है। इसके साथ ही हम अपना बहुत सारे वर्क जो है लेयर वन और लेयर टू ऐड करते जाएंगे और हमारा जो काम है बहुत अच्छे ढंग से जो है वर्क कर हम अपना फ़ोटो एडिटिंग से रिलेटेड जो भी वर्क होगा वो बड़े अच्छे ढंग से हम कर सकते हैं। तो अभी हम क्या करते हैं, एक और लेयर ले लेते हैं, उसको अभी हम बैकग्राउंड कलर से फिल कर देते हैं। ये लेयर्स अभी हम डिलीट कर देते हैं यहाँ पर और अभी हम नया लेयर ले लेते हैं, लेयर वन का नाम दे देते हैं इसको। और इसको अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पर इसको फिल कर लेते हैं, इसका बैकग्राउंड कलर ग्रीन कलर दे देते हैं। और यहाँ पर अभी हम क्या करते हैं, इस लेयर को ऊपर ले आते हैं और यहाँ से अभी हम इसको डिलीट कर देते हैं। ये एरिया सेलेक्ट कर लेते हैं और डेल प्रेस कर देते हैं। ये देखिए अभी उसने एरिया बैकग्राउंड का लेयर जो है उसको ग्रीन दिखा दिया और जो फ्रंट लेयर है हमारा उसको अभी उसने स्ट्रॉबेरी में दिखा दिया है। तो इस मेथड से आप अपना कोई आर्ट वर्क यहाँ पर या अपना कॉन्टैक्ट लिखना चाहते हैं वो भी आप लिख सकते हैं। तो अभी हम चाहें तो यहाँ पर दूसरी लेयर कोई और इमेज लाना चाहते हैं, जैसे हम यहाँ पर मेरे पास एक इमेज होगा, ये वाला इमेज ले आते हैं हम, ये लेयर कर लेते हैं ऊपर, ओपन कर लेते हैं यहाँ पर, ये स्क्रीन कैप्चर है, ये वाला ले लेते हैं हम, हाँ ये वाला इमेज है यहाँ पर। तो अभी ये बैकग्राउंड है हमारा, तो ये वाला इमेज हम क्या करते हैं यहाँ से इसको मूव कर लेते हैं और इस इमेज के अंदर ले आते हैं हम, और ये रहा हमारा इमेज यहाँ पर आ गया। ये ड्रैग एंड ड्रॉप का हमारा मेथड है। तो अगर आप चाहें इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, अगर ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं करना चाहते तो इसको कंट्रोल जेड कर लेते हैं हम, डेल कर लेते हैं इसको। और यहाँ से इस इमेज को अगर आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके लाना चाहते हैं अपनी दूसरी इमेज के ऊपर, तो ये आपका मूव टूल रख लें यहाँ पर, इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर ले आए इसको, ये आपका इमेज ओपन हो गया यहाँ पर। और यहाँ पर अगेन ये यहाँ पर जो स्केयर के अंदर वाइट सा एरिया बन चुका है, इसका मतलब अपने जो इमेज हमने ड्रैग एंड ड्रॉप करना है यहाँ पर लाके हमने ड्रॉप कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं ये हमारा इमेज यहाँ पर आ चुका हुआ है। तो इस मेथड से भी आप अपना इमेज ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, या फिर आप सिंपल यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लें, कंट्रोल ए से सिलेक्ट ऑल और कॉपी कर लें, कंट्रोल सी से कॉपी, और यहाँ पर आके कंट्रोल वी से पेस्ट कर दें इसको। तो ये आपका इमेज यहाँ पर आ चुका हुआ है। तो यहाँ पर कंट्रोल जो टी कर लेते हैं ट्रांसफॉर्म, और यहाँ पर ट्रांसफॉर्म के साथ हम इसको थोड़ा साइज छोटा जो छोटा कर लेते हैं, बड़ा घटा भी सकते हैं। तो इस मेथड से हमने अपना ये देखिए हमने लेयर्स को लिया है यहाँ पर, और ये लेयर्स हमारा ऊपर आ चुका हुआ है, और नीचे हमारा जो है स्ट्रॉबेरी का लेयर, और ये वाला लेयर हम यहाँ से डिलीट कर लेते हैं या इसको कंट्रोल स्केप कर लेते हैं यहाँ पर अभी, और ये वाला जो लेयर है अभी हम डिलीट कर देते हैं, इसका हमें यूज़ नहीं रहा अभी। तो इस मेथड से हमने देखिए दो लेयर्स बना लिए, एक के अंदर जो है हमने एप्पल का लगा दिया, कंट्रोल टी से ट्रांसफॉर्म भी हो सकता है, हमारा सभी इमेज सेलेक्ट होती है। अगर ये वाला लेयर करना है हमने तो लेयर टू के ऊपर आकर हम स्केप से हमारा जो है हमने ट्रांसफॉर्म को सिलेक्ट किया है वो हट जाएगा, और लेयर टू पर आकर हम इसको ट्रांसफॉर्म को सिलेक्ट कर सकते हैं। ये सेकंड इमेज हमारी लेयर टू वाली सिलेक्ट हो जाएगी। अगर छोटा बड़ा करना चाहते हैं साइज तो अभी आप उसको कर सकते हैं। अभी मैं इसको देखते हैं हम यहाँ पर इसको, हाँ, और इसको अभी हम सेट कर लेते हैं। ये रहा हमारा इमेज जो है सेट हो चुका हुआ है। तो इस मेथड से हमने अपना इमेज सेट कर लिया। ऊपर ये क्लिक का निशान है, अगर इसको भी प्रेस करें तो हमारी दोनों इमेज आपस में एडजस्ट हो चुकी हैं। इस इस तरह भी आप अपना आर्ट वर्क कर सकते हैं। तो अभी हमने अगर हमारी दोनों लेयर्स जो हैं अनलॉक हैं, तो अनलॉक के साथ आप चाहें ओपेसिटी इसका कम करना चाहते हैं, ये वाली लेयर का इमेज का, इसको हम सेलेक्ट कर लिया और इसको ओपेसिटी के अंदर चलते हैं। ये इमेज को अगर जैसे हम कम करेंगे तो नीचे आप देख सकते हैं ये इसका ग्रेजुअली इसका अभी स्ट्रॉबेरी का भी साथ में इमेज दिख रहा है। तो ये भी आप यूज़ कर सकते हैं अपनी आ, उसके साथ। और अगर फिल चाहें तो आप आ, फिल भी आ, पहले हम लेयर टू को सिलेक्ट कर लें और फिल का आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप जिस लेयर पर क्लिक करेंगे वो लेयर आपका ऑटोमेटिकली ये बटन जो है इनेबल हो जाएंगे। ये देखिए आपका जो वैसे तो जो फिल है वो किसी और पर्पस पर्पस के लिए यूज़ होता है, लेकिन यहाँ पर अभी हमारा जो है ओपेसिटी की तरह यूज़ हो रहा है। इसका आपको बाद में डिटेल में बताएंगे कैसे फिल का पर्पस जो है हम किस पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। तो आप देख सकते हैं आप हमने यहाँ पर जो है इसको लेयर को इस ढंग से भी आप यूज़ कर सकते हैं। अपना कोई Photoshop के अंदर वर्क करना चाहते हैं तो उस पर्पस के लिए भी आप ये यूज़ कर सकते हैं।
तो अभी नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है, जैसे हमने लेयर टू को सिलेक्ट किया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास लॉक्स आ जाते हैं। लॉक्स की कुछ प्रोविज़न यहाँ पर दी हुई है उन्होंने। तो लॉक्स के अंदर क्या आ जाता है, सबसे पहले हमारा, जैसे अभी हम इसको मूव कर पा रहे हैं यहाँ पर इसको, तो जो भी चीज़ अगर हम लॉक का, जैसे हम हमारी लेयर पहले लॉक हुई थी उसके ऊपर कोई भी मूवमेंट नहीं कर पा रहे थे, तो ये अलग-अलग लॉक यहाँ पर दिए हुए हैं। तो देखते हैं हम उनका कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जो लॉक है वो ट्रांसपेरेंट आ जाता है, लॉक ट्रांसपेरेंट पिक्सल। अगर इसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ तो ये अभी लॉक का निशान दे रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं मैंने इसको लॉक कर दिया तो अभी मैं इसको मूव नहीं कर सकता अभी, लेकिन मैं इसको मूव कर सकता हूँ। तो लेकिन अगर मैं इसके ऊपर ब्रश का वर्क करता हूँ कोई भी, तो ये देखिए ब्रश का वर्क इसके ऊपर हो नहीं रहा। तो लेकिन अगर मैं ये वाला एरिया, क्योंकि इसने ट्रांसपेरेंट जो है लेयर के ट्रांसपेरेंट को लॉक किया है, इसको नहीं लॉक किया, ये एरिया अभी एक्टिव है, तो ये आप देख सकते हैं। तो ये अभी जो है यहाँ पर हम ब्रश को यूज़ कर सकते हैं। तो ये अब हमारा एरिया लॉक नहीं हुआ हो, तो लॉक हमारा एरिया ये हुआ हो, ये ट्रांसपेरेंट एरिया है, आप देख सकते हैं। अगर मैं यहाँ से हटा देता हूँ तो ये बैकग्राउंड आप देख सकते हैं, ये जो ट्रांसपेरेंट एरिया है इसको लॉक किया हुआ है, पिक्चर को लॉक नहीं किया उसने। इसके ऊपर आप वर्क कर सकते हैं, इसको मूव कर सकते हैं, इसको ट्रांसपोज कर सकते हैं, आप इसको बड़ा छोटा भी कर सकते हैं। अभी मैं लेयर इसको तो पहले मैं स्केप कर लेता हूँ, हाँ लेयर ले लेता हूँ, हाँ अभी कंट्रोल टी करता हूँ तो मैं इसको बड़ा छोटा भी कर सकता हूँ। तो ये सब ये है, उसने ट्रांसपोर्ट किसको किया हुआ है, ये जो लेयर का एरिया है, बैकग्राउंड एरिया जो है, उसको उसने ट्रांसपोर्ट जो है ट्रांसपोर्ट वो एरिया ले किया है, जो ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड एरिया है उसको लॉक किया हुआ है, पिक्चर को उसने लॉक नहीं किया हुआ। उसके ऊपर आप वर्क कर सकते हैं, कोई ब्रश यूज़ कर सकते हैं, ये देख सकते हैं आप, ये ब्रश का हम यूज़ कर सकते हैं इसके ऊपर। तो नेक्स्ट हमारा जो लॉक से रिलेटेड टूल है वो आ जाता है ब्रश। ब्रश का क्या है, अभी हम सेम वही रहेगा हमारा, अभी हम इसके ऊपर ब्रश को यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन हम इसको जो है मूव कर सकते हैं और ट्रांसपोज भी कर सकते हैं, बड़ा छोटा भी साइज को कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर ब्रश टूल जो है वो यूज़ नहीं कर सकते। ये हमारा ब्रश का जो है लॉक है। तो ये हम अभी हम इसको स्केप कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारा आ जाता है जो टूल आ जाता है हमारा, उसका नेम है यहाँ पर लॉक पोजीशन। लॉक पोजीशन मतलब इसको मैं प्रेस करता हूँ, अभी हमारा ब्रश का भी लॉक रहेगा और इसको भी हम ट्रांसपोर्ट को भी जो है हटा देते हैं, लेकिन ये हमारा लॉक पोजीशन क्या है, अभी हमारी पोजीशन लॉक हो चुकी है, अभी ये मूव नहीं हो सकती, लेकिन अभी हम यहाँ पर ब्रश वगैरह यूज़ कर सकते हैं, उसको हम अब थॉरली जो है हम इसके ऊपर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसकी पोजीशन को मूव नहीं कर सकते हैं, इसको हमने फिक्स कर दिया हुआ, देख सकते हैं could not use the move tool because the layer is locked. अभी हमारी जो लेयर है लॉक्ड हो चुकी हुई है, तो ये इस मेथड से हम जो है यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर हम इसको ब्रश भी इसके अंदर जो है लगाना चाहते हैं कि ब्रश भी हमारा इसके ऊपर यूज़ ना हो, तो वो भी आप देख सकते हैं, इसको लॉक कर सकते हैं। तो ये हमारा जो है ट्रांसपोज जो लॉक पोजीशन है उसके साथ हम बाकी के लॉक भी लगा सकते हैं। तो नेक्स्ट हमारा आ जाता है उसके बाद ये जो टूल है लॉक आल। लॉक आल से क्या होगा, जैसे हमारा पहले बैकग्राउंड लेयर था वो टोटली लॉक आ रहा था, इसको अगर हम प्रेस कर देते हैं तो हमारा लॉक आल हो जाएगा। तो लॉक आल से हम क्या कर सकते हैं, और कोई भी लेयर को हम मूव नहीं कर सकते या उसको वो एक बार हमने लॉक कर दिया तो उसके बाद हम उसको कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते। तो ये लॉक आल का हमारा जो है वर्क है यहाँ पर। तो जैसे हमारा हम नई कोई इमेज लेते हैं, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर बैकग्राउंड की इमेज लॉक, ये लॉक है, तो उस मेथड से हमारा ये भी इमेज जो है लॉक आल, लॉक आल करने से हमारी टोटली सभी लेयर्स जो है लॉक हो जाएंगी। लेकिन अगर एक चीज़ और है, यहाँ पर जैसे हम ट्रांसपोज यूज़ करते हैं, इसको लॉक कर दिया, लेकिन हमारा फिल और ओपेसिटी वैसे ही वर्क करेगा जैसे जो बाकी हम विदाउट लॉक जो है वर्क कर रहे थे। अगर हम यहाँ पर ब्रश ले लेते हैं तो वो भी हमारा ओपेसिटी जो है वो वर्क करेगा, यहाँ पर इसकी हम मूवमेंट कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पर ये लॉक कर देते हैं तो तब भी हमारा ओपेसिटी और फिल हमारा थॉरली वर्क करेगा। तो ये हमारे लॉक्स थे, ये पिक्चर से रिलेटेड जो भी लेयर के ऊपर हम लॉक लगा सकते हैं किस किस मेथड से, तो वो लॉक हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हमारा आ जाता है ब्लेंड ऑप्शंस। यहाँ पर आप देख सकते हैं लेयर्स के ऊपर, लॉक के ऊपर यहाँ पर ऑप्शंस दी हुई हैं। अभी हमारा नॉर्मल में है, तो अगर हम डिसॉल्व यूज़ करते हैं तो उसने डिसॉल्व नहीं किया इसको। ब्लेंड ऑप्शंस होती क्या है, जो हमारी फर्स्ट लेयर होती है जो सेकंड लेयर के साथ जो है डिसॉल्व हो जाए उसे हम ब्लेंड्स कह देते हैं, जहाँ उसके साथ ब्लेंड हो जाए पिक्चर्स के साथ वो हमें उसको ब्लेंड बोल देते हैं। तो डिसॉल्व हमारा अभी उसने ज़्यादा कोई खास चेंज नहीं किया, लेकिन अभी हम जैसे यहाँ पर नेक्स्ट हमारा ये portion darken, multiply, colour blur, linear burn और डार्कर कलर, तो अभी हम इसके अंदर डार्कन यूज़ करते हैं। तो डार्कन क्या है, उसने जो लाइट कलर वाला एरिया उसको छोड़ दिया, लेकिन जो डार्क कलर है उसको उसने अभी रहने दिया है। अगर मैं यहाँ पर ओपेसिटी यूज़ करूँ तो आप देख सकते हैं उसके ऊपर थोड़ा सा माइल्ड सा फर्क पड़ेगा। तो ये हमारा जो है डार्कन का यहाँ पर वर्क है। अगर हम डिसॉल्व पर चलते हैं, डिसॉल्व ले लेते हैं ये पिक्चर, तो डिसॉल्व के अंदर हम ओपेसिटी यूज़ कर लेते हैं। तो ओपेसिटी लेने के बाद मैं थोड़ा इसका जो इमेज का साइज़ है वो बढ़ा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये पिक्चर काफ़ी पिक्सल जो है आप देख सकते हैं। अगर मैं ओपेसिटी इसके अंदर और थोड़ी कम करूँगा तो इसके जो है पिक्सल जो है इस ढंग से उसके साथ जो है मूव होते जाएंगे और ये पिक्सल आपको किस ढंग से दिख रहे हैं ये आप देख सकते हैं। या फिर हम यहाँ पर फिल भी अगर यूज़ करें तो पहले मैं इसका साइज़ छोटा कर देता हूँ इमेज का, तो नॉइजी सा ये हो जाता है। लेयर को सिलेक्ट कर लेते हैं, फिल कर लेते हैं हम यहाँ पर, वो भी हमारा इस ढंग से ही यहाँ पर नज़र आएगा। अगर मैं इसको जूम करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर उसके जो पिक्सल हैं वो काफ़ी जो है नॉइजी से हो जाते हैं और धीरे धीरे वो डिज़ोल्व हो रहे हैं। मतलब कि ये देखिए आपका मैटी सा जो बन जाता है वो उस ढंग से ये दिख रहे हैं आपको। अगर मैं इसका और साइज़ बड़ा कर दूं तो इसके पिक्सल आपको देखने को इस ढंग से मिलेंगे। ये देखिए, तो वो धीरे धीरे उसको जो है फिल कर रहे हैं। अगर मैं ओपेसिटी इसमें यूज़ करता हूँ तो वो भी आप देख सकते हैं, ये देखिए उसके पिक्सल कैसे और धीरे धीरे जो है डिज़ोल्व हो रहे हैं। तो ये था हमारा डिज़ोल्व ये देखने के लिए। तो देन आप देख सकते हैं ये उसने इस ढंग से को मैटिसा और नॉइजी सा उसको बना दिया है, तो ये अपने अकॉर्डिंग उसको डिज़ोल्व कर रहा है। तो नेक्स्ट अभी हम चलते हैं, यहाँ पर आ जाता है डार्कन। तो डार्कन क्या है, ये उसका जो लाइट कलर है उसको छोड़ देगा, लेकिन डार्क कलर जो रहेगा उसका वो उसको शो करेगा। देन हमारा आ जाता है मल्टीप्लाई। तो मल्टीप्लाई भी सेम है, मल्टीप्लाई भी उसने देखिए उसने जो लाइट कलर है उसका जो वाइट कलर होगा वो उसको छोड़ देगा, तो जो डार्क कलर रहेगा उसको आपको दिखाएगा। इसके लिए मैं आपको चलो थोड़ी दू, कोई दूसरी इमेज दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं ऐसा करता हूँ, यहाँ पर इमेज को नीचे ले चलते हैं, हैं और यहाँ पर मैंने एक इमेज रखा हुआ है ये वाला, इसको अभी हम ड्रैग करके यहाँ पर ले आते हैं और इसके ऊपर छोड़ देते हैं। ये ये रहा हमारा इमेज, इसको ऊपर ले आते हैं, ये हमारा इमेज है ये। तो ये अभी जो हम देख रहे थे, आ, इसको सिलेक्ट कर लेते हैं लेयर थ्री को, और अभी हम क्या करते हैं यहाँ पर मल्टीप्लाई जो आपको दिखाना चाहता था मैं, ये मल्टीप्लाई क्या करेगा, वाइट कलर को वो छोड़ देगा और जो डार्कर कलर है उसको वो ब्लैक कलर को वो यहाँ पर रखे रखेगा। ये देखिए अभी मैं मल्टीप्लाई सेलेक्ट करूंगा तो उसने देखिए वाइट कलर जितना भी था वो सारा उसने छोड़ दिया और डार्कर कलर जो ब्लैक था उसको यहाँ पर उसने रख लिया हुआ। वैसे तो आप चाहें तो हम वाइट कलर को अगर हम ऐसे करना चाहें, अभी मैं नॉर्मल में ले आता हूँ, तो अगर हम चाहें ये मैजिक वाइट कलर से भी अपना वाइट जो है वो हम कर सकते थे, लेकिन वो उस ढंग से नहीं यूज़ होगा क्योंकि उसने उसको जो क्या रहेगा आप देख सकते हैं उसका वाइट जो है, अगर मैं इसको थोड़ा साइज़ बढ़ा देता हूँ तो वो वाइट उसका थोड़ा थोड़ा दिखेगा ही, लेकिन जो ये चीज़ के साथ इसका आपको नज़र आएगा, डीसेलेक्ट कर देता हूँ, देखिए उसका थोड़ा थोड़ा वाइट पन जहाँ जहाँ से मैंने इसको डेल किया है, सेलेक्ट करने के बाद आपको थोड़ा थोड़ा एरिया जो है वाइट नज़र आ ही रहा है। लेकिन अगर हम यही चीज़ अपने मल्टीप्लाई के साथ यूज़ करें तो वो कुछ और मेथड से आपको दिखेगी। देखते हैं अभी हम आपको दिखा देते हैं एक बार फिर मल्टीप्लाई। तो ये देखिए अभी उसने, अभी मैं इसको ज़ूम करूं तो आप देख सकते हैं उसकी क्वालिटी जो है सबसे बढ़िया दिख रही है आपको फिर भी। तो ये आप हम मल्टीप्लाई के साथ यूज़ कर सकते हैं।
तो नेक्स्ट हमारे पास क्या है, अभी हमने देखा कि मल्टीप्लाई से उसने हमारा जो है वाइट एरिया हटा दिया और ब्लैक एरिया उसने रख लिया है। तो ये था हमारा डार्कन के साथ। तो हमारा अगर हम देखें तो यहाँ पर नॉर्मल करें तो उसका हमारा वाइट एरिया रहता ही रहता है, वो कहीं जाता नहीं है, पर लेकिन मल्टीप्लाई से वो वाइट एरिया गायब करता है बिना किसी सिलेक्शन के साथ। तो अगर हम यही लाइटन के अंदर चलते हैं तो लाइटन के अंदर स्क्रीन कर देते तो ये उलट हो जाएगा, वो जो होगा वो ब्लैक एरिया यहाँ से हाइड कर देगा और वाइट एरिया रख लेगा। ये देखिए उसने यहाँ पर अगर हम इसको थोड़ा जूम करें तो नीचे स्ट्रॉबेरी वाला आपको जो एरिया है वो नज़र आ रहा है, रेड वाला, और उसने जो ब्लैक एरिया हटा दिया है और वाइट एरिया उसने रख लिया है। ये उसके उलट है, ये उसका ऑपोजिट है। डार्कन जो है वो आ, हमारा वाइट एरिया डालता है, ब्लैक रख लेता है, लेकिन लाइटन के अंदर स्क्रीन अगर यूज़ करते हैं तो वो हमारा ब्लैक एरिया हटा देता है, वाइट एरिया रख लेता है। तो ये था हमारा जो है लाइट स्क्रीन का, लाइटन के अंदर स्क्रीन कैसे हम यूज़ कर सकते हैं बिना किसी सिलेक्शन के हम अपना एरिया जो है हटा सकते हैं आर्ट वर्क के अंदर। तो यहाँ पर हमारे पास एक इमेज है, ये हमारा जो है इमेज को इन्वर्स कर देगा, ये वाली इमेज को। ले इसको जैसे हम यहाँ पर इमेज के अंदर आते हैं, एडजस्टमेंट के अंदर इन्वर्ट है जहाँ फिर कंट्रोल आई है, तो ये क्या करेगा हमारा जो है एरिया जो इसने क्या किया हमारे वाइट एरिया को ब्लैक कर दिया, ब्लैक एरिया को वाइट कर दिया बिना किसी सिलेक्शन के साथ। उसने उसको दोनों इमेज को एक दूसरे के अंदर ही उलट कर दिया। आप देख सकते हैं आपके सामने उसने जो है इसको वाइट एरिया को ब्लैक कर दिया, ब्लैक एरिया को वाइट कर दिया। अगर हम इसका मल्टीप्लाई करके देखें अभी हम, तो आप देख सकते हैं अभी उसने मल्टीप्लाई कुछ ऐसा इस ढंग से बना दिया। अगर हम यही इसका लाइटन के अंदर स्क्रीन करते हैं तो आप देख सकते हैं ये वाला उसने इस ढंग से कर दिया। तो ये हमारा इन्वर्स और लाइटन का वर्क था जो आपने अभी देखा कि कैसे हम इसको डार्कन के अंदर मल्टीप्लाई और लाइटन के अंदर स्क्रीन जो है वाइट एरिया को ब्लैक करता है, ब्लैक एरिया को वाइट करना और इन्वर्स करना जो आपने अभी इमेज के साथ देखा था। अगर हम यहाँ पर चलते हैं इमेज के साथ इन्वर्ट अभी करते हैं तो आप देख सकते हैं उसने उसको और उसके ऊपर थोड़ा वर्क जो है अपना जो कमांड का जो इम्प्रेशन था वो उसने उसके ऊपर यूज़ कर लिया। तो आप देख सकते हैं हमने अभी हमने नॉर्मल के अंदर नॉर्म डार्कन के अंदर मल्टीप्लाई यूज़ करके देखा, लाइटन के स्क्रीन और इमेज के साथ हमने इन्वर्ट करके देखा कैसे हम उसका ऑपोजिट किसी इमेज का ऑपोजिट जो है कर सकते हैं, जैसे ब्लैक को वाइट कर सकते हैं और वाइट को ब्लैक कर सकते हैं। तो ये अभी हमने डार्कन के अंदर मल्टीप्लाई और लाइटन के स्क्रीन देखा और अब हमारा नेक्स्ट आ जाता है ओवरले। अगर हम यहाँ पर ओवरले यूज़ करते हैं तो क्या होगा, हमारा जो वाइट एरिया होगा उसको थोड़ा लाइट कर देगा और ब्लैक एरिया को डार्क कर देगा। आप देख सकते हैं मैंने ओवरले को यूज़ किया तो आप देख सकते हैं अभी हमारा जो वाइट एरिया था उसको उसने लाइट कर दिया, डार्क एरिया को, ब्लैक एरिया को उसने थोड़ा डार्क करके दिखा दिया आपको। इस मेथड से हम अपना ओवरले जो है यूज़ कर सकते हैं। तो आप ये प्रोडिक्ट नहीं कर सकते किस किस कमांड के साथ क्या होगा, मतलब कि कौन सा ऑप्शन के साथ कौन सा इमेज को सेटिंग बैठेगी, ये आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, ये आप बता नहीं सकते कि कैसा होगा। सपोज हम यहाँ पर एक और इमेज है मेरे पास, मैं इसको यहाँ पर ले आता हूँ ड्रैग करके, यहाँ से इसको ड्रैग कर लेते हैं और यहाँ पर इसको ले आते हैं। ये हमने, मैंने यहाँ पर इमेज ले आया यहाँ पर। अभी हम इसको लेयर को ऊपर कर लेते हैं। तो ये हमारा इमेज है यहाँ पर, जो इमेज हमने देखा है। तो ये इमेज को थोड़ा मैं बड़ा कर लेता हूँ। तो आप अभी देखते हैं, अगर हम नॉर्मल यहाँ पर यूज़ को हम डार्कन करते हैं तो आपका कुछ इस ढंग से डार्क हो जाएगा। अगर हम यहाँ पर लाइटन करते हैं तो कुछ इस ढंग से लाइटन हो जाएगा। अगर हम ओवरले करते हैं तो कुछ इस ढंग से उसका ओवरले जो है आपको दिखने को मिलेगा। तो आप ये प्रोडिक्ट नहीं कर सकते किस इमेज से क्या होगा, कौन सा ऑप्शन के जो ओवरले है या डार्कन है या लाइटन है, तो उसके साथ क्या जो होगा वो आप उसका प्रोडिक्ट नहीं कर सकते। सिंपल आपको ये यूज़ करके ही पता चलेगा कि कैसे कौन सी कमांड किसके साथ कैसे सेट बैठ रही है। तो नेक्स्ट अभी हम क्या करते हैं, ये हमने नॉर्मल के अंदर कलर और ल्यूमिसिटी देखते हैं कैसे हम उसका यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर अभी हमारे पास एक इमेज है, एप्पल का इमेज है, इसके साथ हम जो इमेज का यूज़ करके देखते हैं। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, पहले इसका जो है लेयर इसको डिलीट कर देता हूँ। तो ये हमारे पास एक लेयर है बैकग्राउंड जो लॉक्ड है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक लेयर क्रिएट कर लेते हैं सबसे पहले। तो मैं आपको दिखा देता हूँ हम करना क्या चाहते हैं यहाँ पर। जैसे ये एप्पल है, मैं इसको अभी ब्लू करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर ब्रश इसका ले लेते हैं। अगर मैं यहाँ पर ब्रश लूँ तो इस ब्रश के साथ ऐसे मैं इसको ब्लू करूँ तो ये काफ़ी भद्दा सा लगेगा। अगर मैं ये ब्लू यूज़ करना स्टार्ट करूँ तो आप देख सकते हैं काफ़ी भद्दा ये लगेगा। तो ये थोड़ा इसको हार्डनेस इसका, तो ये अगर मैं ऐसे ब्लू करूँ इसको तो ये काफ़ी भद्दा लगेगा। तो ये कुछ नए स्टूडेंट होते हैं जैसे उनका <laughs> यूज़ रहेगा। तो क्या करते हैं हम यहाँ पर इसको अभी छोटा कर लेते हैं और कंट्रोल आल्ट जेड से मैं टोटली अंडू कर लेता हूँ। अंडू करने के बाद हम क्या करते हैं यहाँ पर, सबसे पहले मैं यहाँ पर एक लेयर ले लेता हूँ। लेयर लेने के बाद यहाँ पर लेयर है और यहाँ पर आकर बैकग्राउंड के ऊपर आकर इसको जो है मैजिक बैंड टूल के साथ हम इसको सिलेक्ट करना स्टार्ट कर लेंगे।
मैजिक नहीं, क्विक सिलेक्शन टूल के साथ। क्विक सिलेक्शन पहले मैं अनसेलेक्ट कर लेता हूँ कंट्रोल डी से, और क्लिक क्विक सिलेक्शन टूल के साथ हम इसको जो सिलेक्ट करना स्टार्ट कर देंगे। ये मैंने पूरा पूरा एप्पल जो है इसको सिलेक्ट कर लिया। अभी लेयर वन के ऊपर आकर मैं इसको कंट्रोल बैक स्पेस के साथ इसका कलर जो है ग्रीन सेलेक्ट कर लेता हूँ, या फिर मैं आल्ट बैक के साथ आल्ट बैक स्पेस के साथ इसको ब्लू सेलेक्ट कर लेता हूँ। ब्लू सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पर नॉर्मल के अंदर चलता हूँ और कलर को यूज़ करता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये एप्पल का कलर जो है ब्लू सा हो गया है, उसका जो कैप एप्पल का अपना कलर है उसने उसको ब्लू कर दिया। इस ढंग से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर यही मैं इसका कलर ग्रीन कर देता हूँ कंट्रोल बैक स्पेस के साथ, जहाँ हम इसको कंट्रोल जेड कर लेते हैं, ये हमने ग्रीन कर लिया इसको। अगर मैं यही मैं ल्यूमिसिटी यूज़ करूँगा तो उसका जो ओरिजिनल कलर है उसका जो एप्पल का वो नीचे से दिखाई देगा। तो ये आपका यूज़ रहेगा, हम कैसे उसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर नॉर्मल कलर के साथ उसका देख सकते हैं, ये ग्रीन कलर का एप्पल अभी दिखाई देगा। अगर हम ल्यूमिसिटी करेंगे तो उसका जो अपना रेड कलर का एप्पल है वो उसको जो है शो करेगा, चाहे कलर जो मर्जी हो ऊपर उसके ऊपर आप यूज़ कर लें। तो ये ल्यूमिसिटी और कलर का यूज़ था यहाँ पर। तो उसके बाद हमारा आ जाता है यहाँ पर देखें तो यहाँ पर काइंड आ जाता है ये ऊपर लेयर के साथ। काइंड के अंदर हम जैसे नेम कोई सर्च करना हो जो भी चीज़, तो यहाँ पर नेम आ जाता है। जैसे हमने लेयर वन रखा हुआ है तो लेयर वन जैसे मैंने लेयर लिखा तो ये लेयर आ गया। अगर मैं बैकग्राउंड लिखूंगा तो वो बैकग्राउंड भी नहीं शो कर रहा अभी, क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट है। मैं इसका कलर लेयर ज़ीरो कर देता हूँ। लेयर ज़ीरो की जगह बेसिक लेयर कर देते हैं, बेसिक लेयर कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे हमने नेम के साथ आकर बेसिक लिखा तो उसने बेसिक लेयर शो कर दिया, क्योंकि हमारे पास अगर हम वर्क करते हैं तो बहुत सारी लेयर्स हो जाती हैं, तो वो लेयर जो है अगर हम ढूंढना चाहें तो इसके बाय नेम भी जो है सर्च कर सकते हैं। इफेक्ट के साथ अगर आप देखना चाहें बेवेल स्ट्रोक है, यहाँ पर अगर स्ट्रोक वाला वो दिखा देगा। तो अगर हम यहाँ पर मोड में चलें तो नॉर्मल मोड, तो अगर हमने कलर यूज़ किया तो कलर वाला मोड दिखा देगा। ये आप देख सकते हैं उसने एक ल्यूमिसिटी में कोई नहीं यूज़ हुआ, कलर के अंदर हमारा एक यूज़ हुआ लेयर वन, उसने उसको वो शो करके दिखा दिया। एट्रीब्यूट में अगर हमारा विजिबल है जो जहाँ जो लॉक्ड है वो दिखा देगा। जैसे हमने यहाँ पर लेयर वन लॉक कर देते हैं, इसको लॉक कर देते हैं, देखते हैं अगर लॉक वाला दिखाता कि नहीं। ये देखिए उसने लॉक वाला यहाँ पर शो कर दिया है। तो एम्प्टी वाला कोई भी नहीं है यहाँ पर, लिंक्ड वाला होगा या कुछ भी होगा वो उसको शो करता जाएगा। देन कलर वाला आ जाता है, कलर वाला हमारा यहाँ पर कोई भी नहीं है तो वो हमारा उस उस ढंग से शो करेगा। स्मार्ट ऑब्जेक्ट है वो हमारा यहाँ पर अभी कोई भी नहीं है, तो सिलेक्टेड है तो वो भी हमारा यहाँ पर कोई शो नहीं कर रहा। काइंड के अंदर हमारे ये सब जो इमेजेस हैं वो टेक्स्ट है या ये साथ काफ़ी आगे जाकर ऑप्शंस आपको बताएंगे इसके साथ कैसे करेंगे। तो आगे हमारा आ जाता है ये अगर हम यहाँ पर कुछ नए लेयर्स बना लेते हैं, सपोज हम यहाँ पर एक दो तीन लेयर्स बना लेते हैं, अभी हम इन सबको सिलेक्ट कर लेते हैं, तो इसका हम ग्रुप बनाना चाहते हैं, ये लेयर्स को एक ही ग्रुप में हम यूज़ करना चाहते हैं, तो कैसे करेंगे? हमने तीनों जो लेयर्स हैं, लेयर फोर, लेयर थ्री, जो हम शिफ्ट प्रेस करके रखना है, साथ के साथ क्लिक करते जाना है, और लेयर वन ये हम एक ग्रुप में रखना चाहते हैं, तो क्या करेंगे, हम कंट्रोल जी प्रेस कर देंगे, इनको सेलेक्ट शिफ्ट के साथ सभी को सिलेक्ट कर लेंगे और कंट्रोल जी प्रेस करेंगे तो ये सभी एक हमारे ग्रुप के अंदर आनी शुरू हो जाएंगी। आप देख सकते हैं ये हमारा एक ग्रुप ही है जो यहाँ पर शो करने लग पड़ा है। तो अगर मैं चाहूँ ये लेयर डिलीट करना चाहता हूँ तो डिलीट, हम डिलीट पर प्रेस करेंगे, यस कर देंगे। ये मैंने वैसे आपको पहले भी बताया था, लेकिन लेयर का सेक्शन चल रहा है, अभी लेसन चल रहा है, उसके अंदर आपको बता रहा हूँ। लेयर थ्री भी हम डिलीट कर देंगे और लेयर टू भी हम डिलीट कर सकते हैं यहाँ पर। तो इस मेथड से हम यहाँ पर जो है इसको डिलीट करना चाहें तो ग्रुप ओनली, तो ये हमने ग्रुप ओनली को भी डिलीट कर दिया। आप देख सकते हैं हम अपने अलग-अलग जो ऑप्शन है इसके अंदर लेयर सेक्शन के अंदर हमने यूज़ करके देखी हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग भी अपना लेयर्स का सेक्शन का यूज़ कर सकते हैं और उसके साथ प्रैक्टिकल भी कर सकते हैं। Thank you guys.